देश बढ़ से कोरोना वाइरस यानि C.O.V.I.D.19 के लगातार मामले सामने आ रहे हैं इसी बीच बिहार में भी इसे लेकर अलर्ट है बिहार में अब तक कोरोना के 49 संदिक्द मिले हैं जिनमें 45 की जाच रिपोर्ट नेगेटिव आई है और बाकी बचे लोगों की जाच हो रही है कोरोना वाइरस को लेकर बिहार नेपाल सीमा पर भी खास सतर्कता बढ़ती जा रही है नेपाल की सीमा से सटे जिलों में भारत सरकार की तरफ से भी टीमों ने जाच की है और पूरी टीम निगरानी रख रही है ये बातें बिहार के स्वास्त मंत्री मंगल पांडे ने बताया है चांच रिपोर्ट 45 के आ गये हैं पैतालीस के रिपोर्ट जो आए है वो नीगेतिव है तीन रिपोर्ट अभी एबेटेड है जो बाद में गया है एक सेंपल रिजक्ट कर दिया गया है बने पयाने में कोई दिक्त ही होगी मतलब अभी तक एक भी केस बिहार में पॉजिटिव नहीं आया है। बिहार की सरकार के सभी Medical College Hospitals में, Microbiology Department में सेंपल कलेक्शन की व्यवस्था रखी गई है। ये सेंपल्स भी लिए गए हैं। और वहाँ जदी कोई जाच कराना चाहता है, तो जो बिदेश से आए हों, जिनको कहीं भी किसी तरीके की संका लगती हो, तो हमारे सभी Medical College Hospitals में, Microbiology Department में इसकी जाच की व्यवस्था, मतलब सेंपल कलेक्शन की व्यवस्था रखी गई हैं। पहले ये सारी जाच हम पूर्य वाइरोलोजी लैंड में भेच के करा रहे थे। अब NICED है, ये कलकणा के इंदर, National Institute of Colora and Entryk Division, वहाँ पर इसकी जाच की जा रहे हैं इन सारे सेंपल्स के। तो जो भी केसेंज हमारे पास आ रहे हैं, मतलब सेंपल्स जो आ रहे हैं, उसकी हम जाच कर वा रहे हैं और अध्यतन इस्तिकी यही है, कि उन्चार्स में 45 रिपोर्ट आये हैं, जो सभी के सभी निगेटिव पाए गए हैं। इस बीच में 19 से 23 फरवरी के बीच जो नेपाल से सटी हुई सीमा है। उस सीमा से जो लगे हुए जिले हैं जो पुर्वी चंपारण हो, पस्मी चंपारण हो, मधुबनी हो, हरडिया हो, सुपॉल हो, किसंगन हो, आपको बता दें कि दुनिया के 77 देशों में कोरोना वाइरस के मामले सामने आएं। इन में से 38 देशों तक कोरोना वाइरस पिछले 5 दिनों के अंदर सक्रिय हुआ है। चीन से नेपाल का सीमा लगा हुआ है। और नेपाल बिहार के बीच खुला सीमा होने की कारण बिहार को सबसे सेंसेटिव जोन में रखा गया है। कोरोना वाइरस का असर बिहार विधान सवा में भी देखने को मिला। जहां वीजे पीमलसी सचिदा नंदिराय मास्क बहन कर पहुंचे और लोगों को इस वाइरस को लेकर एतियात बरतने को कहा है। मास्क बहन के बिहार विधान सवा में है। इधर बक्सर में कोरोना वाइरस का एक संदिक दुमरीज मिला है दरसल जिले के चौसा प्रखंट के कोचिडी गाउं का एक लड़का चार दिन पहले इरान से लोटा है सरदी जुखाम के लक्षन पाए जाने के बाद डॉक्टर्स के टीम ने जाच शुरू कर दी है ब्लड सैंपल जाच के लिए भेज दिया गया है और लड़के को अगले तीन दिनों तक घड से बाहर नहीं निकलने की हिदायत दी गई है ये लड़का एरान में किसी कंस्रक्शन कंपनी में काम कर रहा था हमारी भी आप सबों से अफील है कि कोरोना वारेस को लेकर खास सतर्ता बढ़तें और इस बिमारी से खुद को बचाएं इस वीडियो पे आप अपनी रहा है हमें कोमेंट बॉक्स में लिक कर जरूर बताएं इस तरह के और बेंफॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए हमारे यूटुब चैनल देट प्लस को सब्सक्राइब कर ले और अगर आप ए वीडियो फेस्बुक पे देख रहे हो त तुमारे पेज को लाइक करें फॉलो करें शुक्रें